मैं जादू वर मलतुरा जी हूँ, टूक्त आफ मैजिक चैनल में आप सबका हार्विट स्वागत करता हूँ आज मैं एक नया जादू लेकर के आया हूँ, सबसे पहले मैं जादू आपको दिखाओंगा, उसके बाद उसका रहस से आपको बताओंगा तो चलिए दोस्तों, जादू की तरफ चलता है आपको ये वीडिया अच्छा लगे तो मैं चैनल को सब्स्प्राइज जरोड कर दीजिएगा और पास में बन लाइकन को दिदबा दीजिएगा ताकि आगे मैं अप्लोड करने वाला तमाम वीडियोस के नोटिफिकेशन्स समय समय पर और सबसे पहले आपको मिलता रहे अब इस जादू का रहाश्य की और चलते हैं दोस्ता इसके लिए आपको एक स्पेशल टाइप का मैजिक वेंड बनेना पड़ेगा जो होलो है और दोनों सैड में एक प्लास्टिक का डक्तन इस तरह से रुविट गिया हो और पांचे स्प्रिंग फ्लवर का एक गुच्छा इस तरह से जनाना होगा स्प्रिंग फ्लवर को इस तरह से एकटा कर दीजिए और इसके उपर एक नाईलोन का डागे से एक रिंग से बना दीजिए जी से यह है अब इसको इस तरह से फोल्ड कर दीजिए गोल कर दीजिए और इसका एक सेड में इससे डाल दीजिए और ये जो डागा है इसको डार कर दीजिए इसे ताकि इसके अंदर हम इंगले इससे डाल सके है उसी तरह से दूसरा जो स्प्रिंग फ्लावर का उच्छा है उसको भी उ और यह जो नैलोन का रही है इसको बाहर रख दीजिए और इसको उसी तरह से इस तरह से फोल्ड करके इसके दूसरे एंड में डाल दीजिए ऐसे और यह धावार बाहर रख दीजिए इसे एको दिखा दीजिए इसे रंट को और इसके अंदर खॉटआ इससर डाल दीजिए और यह बाहरा आजाएगा तो जिससे अीच के डालता हैं तो इसको उल्टा कर दीजिए और इस रंग के अंदर बार दीजिए और खुंग दीजिए उस्रा विच्छा हाथ में आ जाए रहा हूँ जय गनेश जय गनेश जय गनेश जय गनेश रक्षमाम अकिंचनार्ति मार्जनम चिरंतनों पिभाजनम कुरारी पूर्वनंदनम सुरारी गर्वचर्वनम प्रपंचनाश भीषनम धनंजयादिभू अब इस जादो का रहस्य क्या है हम देख लेता है इसके लिए मैं एक तास्क को प्रिक्पर करना है इसे इस तरह से एक कर्ड को में प्रिक्पर करना है और सबसे नीचे उतास को रख दीजिए और इसको शफल कर दीजिए और यह जो टास है इसको हम सबसे ऊपर रखना है इस तरह इसे रख दिया यह तास को उठा दिया और दिखा दिया और व्लास को ले लिजिए और जब इसके उपर इसे रखते हो तो इसको इस तरह से खूल दीजिए और उसके उपर प्लास को ऐसे रख दिजिए जब इसको उठाते हो तो इसको इस तरह से ले करके ऐसे उठा दिजिए कर दो दिए